Welcome to exam Vivechna. तो इस वीडियो में हम HP tet के पार्ट टू को डिस्कस करेंगे। जो HP TET arts था उसका पार्ट टू डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने पार्ट ए को डिस्कस करा है, जिसमें जीके सेक्शन इत्यादि को देखा गया है, और ये होगा साइकोलॉजी सेक्शन, ठीक है ना। इस सेक्शन में मैं पहले ही आपको बता देता हूँ कि जितने भी प्रश्न हमने खोज किए हैं तो उनमें कुछ प्रश्न ऐसे भी हो सकते हैं जो डाउटफुल हो, कुछ ऐसे भी हो सकते हैं कि जो गलत बताए गए हों, क्योंकि ये इस तरह का पोर्शन है जहाँ पर जो एग्जामिनर होता है वो पता नहीं कुछ अपने पॉइंट ऑफ व्यू से पूछता है और हमारे कुछ और पॉइंट ऑफ व्यू भी हो सकते हैं। इसलिए आप जब तक ऑफिशियल आंसर की ना आए तब तक थोड़ा सा इस पोर्शन को देख लें क्या होगा क्या नहीं, पर कुछ एक प्रश्न है जो पूरी तरह से सही होंगे। तो चलिए देखते हैं उन्हें क्या क्या है। जो यहाँ पर तीसरा प्रश्न था, स्पीयरमैन के अनुसार बुद्धि के दो कारक हैं, तो बताना था कि कौन कौन से दो कारक हैं। तो इसमें जो होना था करेक्ट आंसर है ये विकल्प ए, सामान्य और विशिष्ट। स्पीयरमैन के अनुसार बुद्धि के दो कारक थे, एक था सामान्य और दूसरा था विशिष्ट। विकल्प ए यहाँ पर सही होगा। अगला क्वेश्चन है चार, बुद्धि के साथ प्राथमिक मानसिक योग्यताओं के सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। तो ये होगा था विकल्प डी, थर्स्टन। चार का डी सही होना था। अगला क्वेश्चन है पांच, इसमें पूछा गया था गार्डनर के अनुसार बुद्धि डैश आयामी है। तो ये प्रश्न बहुत बार पूछा जाता है, उतना टफ प्रश्न नहीं है ये। तो पांचवें का सही होगा बहुआयामी। गार्डनर के अनुसार बुद्धि बहुआयामी होती है। पांच का सही विकल्प बी होगा। अगला क्वेश्चन है गार्डनर के अनुसार बुद्धि के डैश प्रकार हैं। तो यहाँ पर गार्डनर के अनुसार बुद्धि के प्रकार पूछे गए थे कितने हैं, तो यहाँ पर होना था विकल्प बी सात प्रकार के थे। छः का सही उत्तर बी होना था दोस्तों। अगला क्वेश्चन है एरिक्सन का किशोरों के लिए विकासात्मक कार्य है, तो क्या था ये? तो ये होना था पहचान निर्माण। सातवें का सही विकल्प ए होगा। अगला क्वेश्चन था आठ, दंड व पुरस्कार पर आधारित कोहलबर्ग के नैतिक विकास का स्तर है। तो ये क्या होना था आठवें का? तो ये होना था आठवें का बी, पूर्व पारंपरिक। आठवें का सही उत्तर बी होगा। अगला क्वेश्चन है नौवां, इसमें पूछा गया था द इंटरप्रिटेशन ऑफ ड्रीम्स के लेखक हैं। तो यहाँ पर जो सही विकल्प होना चाहिए था तो वो होगा विकल्प ए, फ्राइड। अगला क्वेश्चन है दस, इसमें पूछा गया है मानवता बल देता है। तो बताना था कि जो मानवता है किस विषय में अधिक बल देता था। तो जहाँ तक मुझे लगता है इसका सही विकल्प सी होना चाहिए, सेल्फ के ऊपर स्व को अधिक बल देता है मानवता। तो पूरा कंफर्म नहीं हूँ, जहाँ तक मुझे लगता है कि सी इसका सही विकल्प होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है ग्यारह, व्यवहार की व्याख्या में सूचना प्रकरण को आधार बनाया गया है। तो किसे बनाया गया है आधार? तो ये बनाया गया है संज्ञान संज्ञानात्मकतावाद में। क्या होगा? विकल्प ए यहाँ पर सही होगा।
अगला क्वेश्चन है बारह, इसमें पूछा गया है अधिगम शिक्षण प्रक्रिया के केंद्र में डैश है, क्या होगा दोस्तों यहाँ पर? तो ये होना था अध्यापक। बारह का सही विकल्प ए होगा। आगे था प्रश्न तेरह, मनोविश्लेषणात्मक बात के अनुसार व्यवहार की उत्पत्ति का आधार क्या है? तो ये होना था अचेतन प्रवृत्तियां। क्या था? मनोविश्लेषणात्मक बात के अनुसार व्यवहार की उत्पत्ति का क्या आधार है? ये था अचेतन प्रवृत्तियां। तेरह का सही विकल्प ए होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है चौदह, इसमें पूछा गया है विकास प्रक्रिया को प्रभावित करने वाली प्रमुख ग्रंथि है। तो यहाँ पर सही विकल्प होना था विकल्प ए पीयूष। अगला क्वेश्चन है पंद्रह, पावलोव के प्राचीन अनुबंधन प्रयोग में घंटी की आवाज़ है। तो ये होगा विकल्प बी अनुबंधित उद्दीपक। बी सही विकल्प होगा पंद्रह का। अगला क्वेश्चन है सोलह, अपने ही चिंतन के आधार पर चिंतन करना है। तो यहाँ पर क्या आएगा दोस्तों? तो जहाँ तक मुझे लगता है इनमें से कोई नहीं होना चाहिए, डी इसका उत्तर हम मान सकते हैं। अगला क्वेश्चन है पहचान निर्माण किया जाता है, क्या होगा? किशोरावस्था में। किशोरावस्था में हम पहचान का निर्माण करते हैं। सत्रह का सही विकल्प सी होगा। अगला जो क्वेश्चन है अठारह, इसमें पूछा गया था पूर्व पारंपरिक अवस्था में नैतिकता का निर्धारण डैश के आधार पर किया जाता है। तो किसके आधार पर किया जाता है? दंड व पुरस्कार के आधार पर। अठारह का सही विकल्प बी होगा। अगला क्वेश्चन है उन्नीस, डैश ने व्यक्तित्व के सोलह पी एफ अनुसूची का निर्माण किया है। तो यहाँ पर जो सही विकल्प होना चाहिए था तो वो होगा विकल्प सी कैटल। उन्नीस का सी सही विकल्प होगा। अगला क्वेश्चन है सकारात्मक व नकारात्मक रूप में स्थायी व अधिगमित मूल्यांकन है। तो बीस का सही उत्तर सी होना चाहिए मेरे ख्याल से। अगला जो क्वेश्चन है इक्कीस, इसमें पूछा गया है किसी लक्ष्य के आकर्षण को बढ़ाने व घटाने वाली स्थितियां हैं। तो ये क्या होगा? तो ये होना था प्रलोभन। डी सही विकल्प होगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है व्यवहार में अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन है। तो ये क्या होगा दोस्तों? तो ये होगा अधिगम। बाईस का सही विकल्प ए होगा। अगला क्वेश्चन था तेईस, प्रशिक्षण के द्वारा किसी क्षेत्र में विशेष में अच्छा कर पाने की संभावना है। तो तेईस का सही विकल्प होगा अभिप्रेरणा, बी यहाँ पर सही विकल्प होगा। अगला क्वेश्चन है मैस्लो सिद्धांत में प्रथम स्तर की आवश्यकताएं हैं। तो ये होगा जैविक। चौबीस का सही विकल्प सी होगा।
अगला क्वेश्चन है पच्चीस, अध्यापक द्वारा ऋणात्मक पुनर्बलक का प्रयोग विद्यार्थी के शुद्ध उच्चारण की संभावना को डैश, तो क्या करता है, बढ़ाता है, घटाता है, यथावत रखता है, तो बताना था क्या होगा यहाँ पर, तो यहाँ पर होगा घटाएगा। सही विकल्प यहाँ पर ए होना चाहिए पच्चीस का। अगला जो क्वेश्चन है छब्बीस, इसमें पूछा गया है बुद्धि व्यक्ति की वह समग्र क्षमता है जिसके द्वारा व्यक्ति सविवेक चिंतन करने, स्वदेशी व्यवहार करने तथा अपने पर्यावरण से प्रभावित रूप से निपटने में समर्थ होता है। ये कथन किसका था? तो ये कथन था वेशलर का। सही विकल्प यहाँ पर ए होगा। अगला क्वेश्चन है आठ वर्षीय बालक जिसकी बुद्धि लब्धि पचहत्तर है की मानसिक आयु होगी, तो यहाँ पर सही विकल्प होगा सी, अट्ठाईस का सी, छः वर्ष। अगला क्वेश्चन है उनतीस, इसमें पूछा गया है अर्थपूर्ण संवेदना है, तो ये होगा उनतीस का प्रत्यक्षीकरण, बी सही विकल्प होना चाहिए यहाँ पर।